रुख करते हैं Speed News का। बिहार में चुनावी घमासान जारी है। कल दूसरे चरण का मतदान है, तो वहीं तीसरे चरण के लिए आज योगी और तेजस्वी की धुआंधार रैलियां हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बिहार चुनाव पर कहा है कि इस समय पूरी लहर एनडीए के साथ है। सभाओं में जनता का मूड देखकर ये नतीजा निकाला जा सकता है कि एनडीए को 2/3 बहुमत मिल जा सकता है। बिहार में विधानसभा चुनाव की वजह से सियासत चरम पर है। इसी बीच पूर्व सीएम जीतन राम मांझी ने बड़ा दावा किया है। रामविलास पासवान की मौत 2-3 दिन पहले हो गई थी। इस मामले पर उन्होंने न्यायिक जांच की मांग की है। लोक जनशक्ति पार्टी के नेता चिराग पासवान ने सीएम नीतीश कुमार पर निशाना साधा है। साथ ही नया चुनावी नारा दे दिया है, नीतीश कुआ तो तेजस्वी खाई, लोजपा भाजपा सरकार बनाई। मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि कमलनाथ ने किसानों के साथ छल किया है और उनको इसका नतीजा भुगतना पड़ेगा। कमलनाथ ने किसानों का कर्ज माफ करने का झूठा वादा किया, लेकिन बीजेपी ने किसानों और उनके परिवारों को पैसा दिलवाया है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के छात्र नेता फरहान जुबैरी की तुरंत गिरफ्तारी के आदेश दिए गए हैं। फरहान जुबैर की तलाश में यूपी पुलिस जगह जगह छापेमारी कर रही है और फरहान जुबैरी ने फ्रांस और ईसाइयों के खिलाफ आपत्तिजनक बयान दिया था। दूसरे दिन भी रेलवे ट्रैक पर डटे गुर्जर आरक्षण आंदोलनकारी आज फिर वार्ता के आसार। करौली भरतपुर जिले में लगभग पिछले 100 घंटे से इंटरनेट सेवा बंद है। राजस्थान में गुर्जर आंदोलन के चलते पश्चिमी रेलवे को एहतियातन कई ट्रेनों के मार्ग परिवर्तित करना पड़ा है। कोटा डिवीजन के बयाना गंगापुर सिटी के बीच स्टेशनों पर डुबरिया और फतेह सिंहपुरा के बीच रेल ट्रैक बाधित करने के कारण कई ट्रेनों को डाइवर्ट किया गया है। पटाखों की बिक्री और आतिशबाजी पर रोक है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का बड़ा फैसला। कंटेनमेंट जोन में 30 नवंबर तक लॉकडाउन। कंटेनमेंट जोन के बाहर 16 नवंबर तक स्कूल, कॉलेज, कोचिंग सहित कई शिक्षण संस्थान बंद रहेंगे, तो वहीं 30 नवंबर तक नहीं होंगे सामाजिक, राजनीतिक और धार्मिक आयोजन। त्योहारी मौसम में कोरोना को लेकर और सावधानी बरतने की जरूरत है। आंकड़े भले ही कोरोना में गिरावटी हो, लेकिन खतरा अभी भी टला नहीं है। थोड़ी लापरवाही भारी पड़ सकती है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटे में 45,231 नए कोरोना के मामले दर्ज किए गए हैं, तो वहीं 496 कोरोना संक्रमितों ने अपनी जान गंवाई है।
देश में कुल मरीजों की संख्या 42 लाख के आंकड़े के पार पहुंच गई है, तो अब तक इस वायरस की चपेट में आकर 1,22,607 लोगों की जान चली गई है। हालांकि कोरोना वायरस से ठीक होने वाले लोगों की संख्या बढ़कर 75,44,798 के पार पहुंच गई है। एक्टिव केस भी घटकर 5,61,908 पर आ गई है। WHO के प्रमुख टेड्रोस अडहानोम ने सेल्फ क्वारंटीन के लिए फैसला लिया है। WHO के महानिदेशक टेड्रोस ने बताया कि कुछ दिन पहले वो एक ऐसे शख्स के संपर्क में आए थे जिसकी रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। कोरोना महामारी के बीच क्षेत्रीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान केंद्र ने बड़ी घोषणा की है। उसके अनुसार सीरो सर्वेक्षण में पाया गया है कि भुवनेश्वर की 50% आबादी में कोरोना से लड़ने की एंटीबॉडी विकसित हो गई है। तमिलनाडु सरकार ने लगभग 9 महीने से बंद पड़े स्कूलों को फिर से खोलने का फैसला लिया है। तमिलनाडु में 16 नवंबर से स्कूलों को खोला जाएगा, वहीं 10 नवंबर से जिम और सिनेमाघर खोले जाएंगे। कोरोना काल में वैष्णो माता के दर्शन करने वाले भक्तों की तय अंतिम अधिकतम संख्या जो है वो बढ़ा दी गई है। जम्मू कश्मीर प्रशासन ने श्री माता वैष्णो देवी भवन के दर्शन के लिए तीर्थ यात्रियों की अधिकतम संख्या को 7,000 से बढ़ाकर 15,000 कर दिया है। सोशल मीडिया पर वायरल हुआ बाबा का ढाबा के मालिक कांता प्रसाद ने केस दर्ज किया है। उन्होंने पहचान दिलाने वाले यूट्यूबर के खिलाफ पैसों की हेराफेरी की शिकायत दर्ज करवाई है। दिल्ली में हवा की गुणवत्ता का स्तर बेहद खराब है। प्रदूषण अब सीवियर कैटेगरी में पहुंच गया है। प्रदूषण की स्थिति में ज्यादातर इलाकों में सुबह स्मॉग से विजिबिलिटी भी कम हो जाती है। बैंक ऑफ बड़ौदा के बाद अब यूनियन बैंक ने भी होम लोन सस्ता कर दिया है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने होम लोन की विभिन्न श्रेणियों के लिए ब्याज दरें कम की हैं। इसके पहले SBI, HDFC और ICICI bank ने भी होम लोन की दरें घटा चुकी हैं। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने गिलगित बाल्टिस्तान को अंतरिम प्रांत का दर्जा देने का ऐलान किया है। पाक के इस फैसले का भारत ने विरोध किया है और कहा है कि अवैध कब्जे को पाकिस्तान तत्काल खाली करे। दोबारा पैर पसार रहा है कोरोना और फ्रांस के बाद अब ब्रिटेन में भी 4 हफ्तों के लिए लॉकडाउन लगाया गया है। कहा है कि अब कोई और विकल्प मौजूद नहीं है। अमेरिका में कल राष्ट्रपति चुनाव है। रिपब्लिकन के डोनाल्ड ट्रंप और डेमोक्रेट के जो बिडेन के बीच कड़ा मुकाबला है।
आईपीएल में प्लेऑफ की तस्वीर कुछ कुछ साफ होती दिखाई दे रही है। केकेआर ने राजस्थान रॉयल्स को 60 रनों से हराकर उसके प्लेऑफ में जाने की संभावनाओं को खत्म कर दिया है। तो वहीं केकेआर को अब मुंबई और हैदराबाद के मैच के परिणाम पर निर्भर रहना पड़ेगा। अभिनेता शाहरुख खान आज अपना 55वां जन्मदिन मना रहे हैं और इस मौके पर उन्होंने कोरोना संक्रमण को देखते हुए अपने फैंस से गुजारिश की है कि वे इस मुश्किल वक्त में अपने घरों में ही मन्नत के बाहर जमा ना हो। मिलावटखोरी को बनाया जाएगा संज्ञेय अपराध। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का ये बड़ा फैसला है। सरकार ने कानून में संशोधन का फैसला लिया है। कोरोना वॉरियर्स वाहन रैली का आयोजन किया गया। चिकित्सा मंत्री रघु शर्मा ने रामनिवास बाग से रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। कोरोना की जागरूकता के लिए रैली निकाली जा रही है। प्रदेश में आज से राजस्थान हाईकोर्ट में रेगुलर वर्क शुरू हो गया है। वर्चुअल और फिजिकल दोनों ही तरीके से सुनवाई हो रही है। सुबह 10:30 बजे से शाम 4:30 बजे तक अदालतें लगेंगी। उदयपुर की ऋषभदेव पुलिस की बड़ी कार्रवाई, अवैध शराब से भरे ट्रक के साथ दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है और 1 करोड़ 10 लाख रुपए की ये शराब बताई जा रही है। बीकानेर की नाल पुलिस ने कार्रवाई की है। मावे से भरे पिकअप को जब्त किया है। करीब 4 लाख रुपए की ये कीमत मावे की बताई जा रही है और स्वास्थ्य विभाग को भी इसकी जानकारी दे दी गई है। जैसलमेर के पोखरण में पुलिस ने धोखाधड़ी के मामले में आरोपी दिनेश को गिरफ्तार किया है। 2 अक्टूबर को पीड़ित ने थाने में धोखाधड़ी का मामला दर्ज करवाया था, जिसके मुताबिक गहने बनाने के नाम पर उसके साथ 3,85,000 रुपए की धोखाधड़ी हुई थी। सिरोही जिले के माउंट आबू स्थित वन्यजीव अभ्यारण्य में वन्यजीवों की संख्या बढ़ती नजर आ रही है। इसका एक उदाहरण बीती रात होटल जयपुर पैलेस में दिखाई दिया। यहां गार्डन में लेपर्ड घूमता हुआ सीसीटीवी कैमरे में कैद हुआ है। जैसलमेर में Youth Hostel Association of India Rajasthan इकाई के चुनाव हुए, जिसमें उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ के बेटे पराक्रम राठौड़ प्रदेशाध्यक्ष के पद पर निर्वाचित हुए। तो वहीं जीत के बाद पराक्रम ने सभी सदस्यों का आभार व्यक्त किया। जोधपुर में आजादी के 74 साल बाद भी 2000 लोगों को नागरिकता नहीं मिल पाई है, जिसके चलते उन्हें मूलभूत सुविधाओं से वंचित रहना पड़ रहा है। तो वहीं पाक विस्थापित नेता हिंदू सिंह सोढ़ा ने इस पर चिंता जाहिर की है। जयपुर के गोविंदगढ़ थाना पुलिस ने लूट और जानलेवा हमले में फरार चल रहे आरोपी को गिरफ्तार किया है। जानकारी के मुताबिक आरोपी रामस्वरूप के खिलाफ एक दर्जन से ज्यादा मामले दर्ज हैं। फिलहाल पुलिस ने आरोपी से पूछताछ शुरू कर दी है। बूंदी में आशा सहयोगिनी ने अपनी मांगों को लेकर जिला कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन किया। जिला कलेक्टर को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा और काम के भार के मुताबिक वेतन देने की मांग की है।
तिवरी के बड़ा कोटेचा गांव में कोरोना जनजागृति अभियान के तहत यज्ञ का आयोजन हुआ। साथ ही ग्रामीणों को आयुर्वेदिक काढ़ा पिलाकर निःशुल्क मास्क बांटे गए। वेतन नहीं मिलने से इंजीनियरिंग कॉलेज बीकानेर के कर्मचारियों में आक्रोश है। कर्मचारियों ने कॉलेज के मुख्य गेट पर तालाबंदी कर विरोध प्रदर्शन किया और सरकार पर मामले को गंभीरता से नहीं लेने का आरोप लगाया है। माध्यमिक और प्रारंभिक शिक्षा विभाग की ओर से अभी तक नवंबर का शैक्षणिक पंचांग जारी नहीं किया गया है। शिक्षक चयनिक योजना भी यहां नहीं बन पाई है, तो ऐसे में कई शिक्षक संगठनों ने पंचांग को शीघ्र जारी करने की मांग की है। लॉकडाउन के बाद भी जोधपुर में पत्थर उद्योग धीरे धीरे पटरी पर आने लगा है। पलायन के बाद गांवों से मजदूर जो है वो शहर की ओर लौट रहे हैं। वहीं माइंस उद्योग शुरू होने पर उद्योगपतियों ने सरकार का आभार जताया है। झालावाड़ में त्योहारी सीजन को देखते हुए पुलिस जुआरियों के खिलाफ अभियान चला रही है। गैम्बलिंग एक्ट के तहत पुलिस ने भीवसागर बांध के पास 9 जुआरियों को गिरफ्तार किया और मौके से 1,20,000 की नकदी बरामद की है। नागौर में रियाबड़ी के थावला गांव में गहलोतों की ढाणी में अभिनंदन समारोह हुआ। थावला, ढाणीपुरा और बाड़ी घाटी गांव में बने सरपंचों का स्वागत किया गया। पाली के देसुरी में डारलाई सरपंच शेखर मीणा ने गांव में स्वच्छता अभियान चलाया। सरपंच ने जेसीबी लगाकर नाले की गंदगी बाहर निकलवाई और सफाई करवाई और ग्रामीणों ने सरपंच का आभार जताया। नागौर के रियाबड़ी में शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत कार्रवाई की गई। खाद्य और चिकित्सा विभाग की टीमों ने 5 दुकानों पर कार्रवाई की और इस दौरान व्यापारियों में हड़कंप मच गया। राजसमंद के बालकृष्ण स्टेडियम में राज क्लब की ओर से आयोजित 5 दिवसीय टेनिस बॉल क्रिकेट प्रतियोगिता का समापन हुआ। राज क्लब के संदीप पालीवाल ने बताया कि प्रतियोगिता में कुल 10 टीमों ने भाग लिया और फाइनल मुकाबला जो है वो आशापुरा क्लब खटालमा की टीम ने जीता है। बूंदी के नैनवा में किसान महापंचायत का आयोजन किया गया। किसान नेता रामपाल जाट ने कहा कि सरकार एमएसपी के दाम को कम करने पर कृषि उपजों के क्रय विक्रय को रोकने के लिए कानून बनाए। डूंगरपुर के 84 में पाटीदार समाज की बैठक आयोजित की गई। बैठक में सामूहिक विवाह के आयोजन को लेकर चर्चा की गई और निर्णय लिया गया कि इस बार सामूहिक विवाह नहीं होंगे। डूंगरपुर के 84 में नवरात्र में हुई ऑनलाइन रंगोली प्रतियोगिता का परिणाम जारी किया गया, जिसमें सुनीता देवी पत्नी संदीप मेहता ने पहला स्थान प्राप्त किया, तो वहीं हरिप्रिया देवी पत्नी राजन पांड्या ने दूसरा स्थान हासिल किया।
आगामी पंचायत चुनाव को लेकर दावेदारों ने पार्टी कार्यालय में नामांकन देना शुरू कर दिया है। कांग्रेस जिला परिषद वार्ड नंबर 10 के नागरिया पंचीला ने विनोद कटारा ने नामांकन दिया। आगामी पंचायत चुनाव को लेकर बीजेपी ने सीबलवाड़ा में बैठक की और प्रदेश महामंत्री और पूर्व मंत्री सुशील कटारा ने मुख्य अतिथि में यहां बैठक में आयोजन में भाग लिया और बैठक में टिकट वितरण को लेकर चर्चा की गई। और चलिए इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए First India News. नमस्कार।